पता है, जब भी मेरे घर पर आम आती है ना तो मानो वो सफ़ा चट ही हो जाती है। और मैं जब भी सोचती हूँ कि मैं रेसिपी को बनाऊँ, बट वो मुझे आम दिखती ही नहीं है। तो मैंने क्या किया ना, इस बार दो आम ना मैंने छुपा कर रखे थे, ताकि मुझे ये रेसिपी बनाने में दिक्कत ना हो, क्योंकि जब भी मैं रेसिपी बनाने जाऊँ, आम दिखती ही नहीं थी। बस रेसिपी बनाने से पहले आम तो सफ़ा चट होनी ही होनी थी। तो बस मैंने तो भाई सोच लिया था कि मैं बस इस आम को ना छुपा लूँगी और मैं एक रेसिपी बनाऊँगी, क्योंकि मुझे आप लोगों के साथ में शेयर भी करनी थी, क्योंकि मेरे घर में आम सबों की इतनी फेवरेट है कि मैं क्या ही बताऊँ। तो बस मैंने इस आम को ना फटाफट से कटिंग कर ली और छोटे छोटे पीसेस में करने के बाद में ना मैंने इस तरीके से चर्न कर लिया है। बहुत ही अच्छे से इसे पेस्ट को बनाना है। तो ये देखिए प्यूरे हमारी बनकर रेडी है। अब ना ये एकदम फाइन सी प्योरे है, बस इस बात का ध्यान रखेंगे, अगर थोड़ी से भी चंक्स दिखे ना तो इसे आप छन्नी की मदद से आप इसे छान कर एकदम फाइन सा प्योरे को निकाल लें। और इसमें ना मैं फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। अगर इलायची पाउडर नहीं है ना तो आप इलायची के दानों को साथ में ही आम के साथ में पीस कर चर्न कर सकते हैं, आराम से ये पेस्ट बन जाएगा। मेरे पास पाउडर थी तो मैंने बना लिया। अब उसको मैंने एक साइड पे रख दिया। अब एक पैन लेंगे, इसमें मैंने लिया है दो कप पानी और इस पानी को ना हम उबलने देंगे। तो मैंने ना यहाँ पर लिड लगा दिया है और इसे उबाल आने तक का वेट करते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से पानी उबल चुकी है। तो मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच चाय पत्ती और यहाँ पर इसे कुछ मिनट के लिए और ढककर कुक करेंगे। तो आइए एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। देखिए काफ़ी अच्छे से ये जो लीकर है ये रेडी हो चुकी है और उबाल भी आ रही है। तो मैंने यहाँ पर मिश्री का यूज़ किया है, आप चाहें तो शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। इवन आप यहाँ पर ना गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं, जो जैगरी होती है या फिर जैगरी पाउडर। तो बस ये ना हमने लीकर को बनाकर रेडी कर लिया और इसे ठंडा कर लेंगे। उसके लिए ना सबसे पहले मैंने इस तरीके से छन्नी की मदद से इसे छान लिया है। तो लीकर हमारी बनकर रेडी है, इसे ठंडा हो जाने देते हैं और एक लेंगे सर्विंग ग्लास। तो यहाँ पर रेसिपी लगभग हमारी रेडी है। इस सर्विंग ग्लास में ना ये mango की प्योरे हमने डाल दिया और ये जो लीकर हमने रेडी किया था ना, बस उसे डाल देंगे और इसे ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है। और बस ये देखिए यहाँ पर हमने मिक्स कर कर रेडी कर लिया है। ऊपर से पुदीने के पत्ते को रखेंगे। ठंडी ठंडी यहाँ पर mango tea जो है बनकर रेडी है। इंजॉय करें, इस गर्मी बहुत ही टेस्टी लगती है। आई होप ये यूनिक mango tea पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें।